असलाम आलेकुम आज मोडिल 2 की सेकंड किलास है और थोड़ा सा रव्यू देंगे फिर्स्ट किलास में मैंने आपको हाउस के बारे में यह सलसला शुरू के बताने का तो हम आपको बता है थाकिंगे एक वार में आपको बता इसका रिफ्टी समय प्यूलोग प्रतों कि दाव छिस ्ट स्टार्यलोजिय में उसके क्या विप्टी राइं उसक्या फीचर आर अपने जिंदगी के अंदर कौन से यह को आप से इसरी से तरlawं KE फिर्स्ट हाउस का रिव्यू लेंगे फिर्स्ट हाउस का एक कीवर्ड है जो मैं आपको बता देना चाहता हूं इसके अंदर वो है दा हाउस आफ सेल्फ हाउस आफ सेल्फ जी कीवर्ड है ये नोट कर लें अबाउट यूर सेल्फ के बारे में या इसको आप सोल भी कह सकते हैं कि आपकी सोल क्या कह रही है वाट इस यूर सोल वाट इस इस यूर सेल्फ अबाउट यूर सेल्फ अपने self के बारे में जानना, soul के बारे में जानना जो है वो first house हमें बताता है second house के अंदर, जो second house के जो attributes हैं, उसको आप लोग note कर लें second house में money, पैसा, finance, किसी भी type का finance जो आपकी जिन्दगी में monetary gain मिलते हैं, जो फवाइद मिलते हैं, पैसो के हवाले से, किसी भी किसम के जो benefits मिलता है वो monetary gain में आएगा और वो भी हम second house से देखेंगे, और दूसरे लवज में house of wealth भी इसको कह सकते हैं किसी भी इनसान की wealth कितनी है, उसकी wealth के बारे में जानना हुआ, वो second house से में बताता है small family small family उसके साथ, मैं एक बात यहाँ पर add कर देना चाहता हूँ बहुत सी जगाओ पर second house को सिर्फ money, monetary, benefits यह finance से ही इसको देखा गिया है लेकिन यह आपके source और resources को भी जाहर करता है जो आपके जिन्दगी में sources हैं या आपके resource है second house से देखेंगे, या इसको आप values भी कह सकते है कि आपके values क्या है values का मतलब यह होता है कि किसी भी इनसान की value अंदाजा लगाते हैं कि इसके family values क्या है तो family values जो है, वो भी आपको second house से देखने हैं money, पैसा आपके family values को बनाता है या पैसे से आप किसी भी इनसान की value को भी check करते हैं कहां से पैसा आएगा उसकी accumulate wealth, cash liquidity भी आप इसके अंदा ले सकते हैं या liquid cash liquid cash उसके पास cash जो है वो कि तरह मौझूद है asset भी इसी से आता है अगर आपके पास cash wealth है आपने कोई jewelry या gold इस टाइप या silver कोई precious चीज़ें भी आपने कट्टा करी हैं या मौझूद है तो वो भी आपने wealth से generate करी हैं आप सारी चीज़े आप second house ही देखेंगे body type के अंदर second house के अंदर body type के अंदर second house के अंदर आपका जो पार्ट आता है वो mouth यानि कि जो आप खाते हैं यानि कि जब mouth आएगा तो आप इसके साथ साथ food भी second house से देखेंगे कि वो इनसान वो native किस किसम का food इस्तामाल करता है second house हमारे जो है वो उसको भी बताएगा कि वो words क्या है उसके बोल चाल conversation भी कहते हैं लेकिन conversation कुछ पार्ट इसमें आता है क्योंकि words और अलफाज यह second house से देखेंगे लेकिन वो third house के अंदर conversation उसके आ जाएगी first house को मैंने आपको पहले बतायता है first house में brain है और और उसके अंदर head की position है और first house पूरी personality बताता है यहने कि सर के बाल जो आपके सर के बाल से लेके पैर के अंगोठे तक जो पूरा वजूद है उसका body type है वो structure first house देगा मज़िद के टेगराइज किया इसको हमसे पहले के लोगों ने काफी स्पर रिस्टर्च और तहकीक करी है इसके अंदर जो आती हो add करें उसको लेकर आगे चलें second house जो है वो body type के अंदर मैंने आपको बताया के mouth food जब food की बात आ रही है तो फिर food आपको बताएगा कि उसका उसकी values क्या है किस अकसर लोग खाना खाते हैं बाहर जाते हैं और outing करते हैं तो उससे भी आपको अंदाजा होता है उस बंदे की values का इन सब चीज़ों को जो values denote करती है उसकी बातचीत जो उसकी बात कैसी है किसे अलफाज वो निकालता है किस किसम की बात करता है तो वह भी आप जब mouth आएगा इसके अंदर तो आप इसको second house से लेखेंगे second house से आप body type के अंदर mouth है तो eyes भी इसी के अंदर है eyes भी air ये भी second house से लेखेंगे matter करता है इसके अंदर money finance asset and family small family की बारे मैंने आपको बताया small family का मतलब ये है इसको तोड़ा सा में clear कर दूँ small family small family में husband wife and children yes एक बड़ी family होती है आपकी जिसमें आपके parents भाई भेन और दीगर लोग चचा मामो अंकल बहुत सारे लोग एक सार ज्वाइंट के भी रहते हैं तो वो इतनी बड़ी family जो है वो आपने second house से नहीं देखनी है उसके अलग अलग houses हैं आगे जाके discuss कर रहे हैं वो भी आपक में उस शक्स native native को भी समझा दूं native कहते हैं किसी जैसे कि मुख्लिफ terminology यूज़ हुई है मुख्लिफ subjects में अब water हम बोलते हैं पानी आम जुबान में लेकिन chemistry और की language में water को hqo कहते हैं इसी तरीके से medical के अंदर भी बहुत सा ही terminology मुझूद है तो astrology में किसी शक्स के बारे म में जो वो बॉन हुआ है उस पूरी बात को एक sum up करके word निकला गया है वो है native तो natives family के लाएगा यानिके आपकी family कोई भी हो तो उसके अंदर यह husband wife husband wife and children's इस family को अगर देखना हो तो वो भी हम second house से देंगी पैसा उसका कहां से आएगा कैसे आएगा यह हमें planet बताएगा व तो आगे आप यह मैं अभी बता सकता हूं आपको लेकिन आप लोग पन्फ्यूज हो जाएगे मेरा मकसद है आप लोग को बताना सिखाना तो आप इसी तरीके सारे body types सारे जो इसकी houses है उसको समझते जाए उसके बाद जम प्लानेट का सिल्सला शुरू करेंगे तो बहुत इसको थोड़ा सा डिटेल में समझ लें कि आपका घर आपके लिए बड़े सकून का बाइस होता है किसी भी इनसान का जब अपने घर में आता है तो उसको कहते हैं कि दुनिया घूम के आजाए आप लेकिन जो सकून जो राहत और इत्मिनान आपको अपकी घर में मिलता है वो कहीं नहीं है तो आप अपने घर में आप ओनर होते हैं तो मैंने पिछली वीडियो में बदायता है कि हाकिम सेयारे होते हर गर के ओनर इसे एरिस का मार्स है टॉरस का वेनिस है जेमनाई का मर्करी है कैंसर का मून है लियो का सन है इसी तरीके से पाइसीस का जुपिटर ह यहां तक आपको डिटल से पिछली वीडियो में देख सकते हैं तो हाकिम सैयारा जो है वो हर घर के अंदर आप अपने घर के अउनर है तो आप कमफर्ट फील करते हैं इसके साथ जब आप कहीं और जाते हैं किसी और की घर में जाते हैं तो अगर वो घर आपके दोस्त का है आपके अच्छे जानने वाले का है जहां कुसी मेरते है धिता है इसकी तुक्त के बदल जाते हैं और नेकर वह जाते हैं इनी चीज़ों को देखना पड़ता है और फिर जाके प्रेडिक्टिव अस्ट्रोजी डिजाइन होती है क्योंकि यह बेसिक कोर्स है अभी इस वक शुरू की क्लास है तो आपने इसको इसी तरह की सब्विटना है जो मैंने आपको समझाया है पहली क्लास के अंदर फर्स्ट हाउस मॉडिल टू की पहली क्लास में फर्स्ट हाउस आपके दा हाउस ऑफ सेल्फ हाउस ऑफ सोल आपका परसनल्टी कैसे दिखते हैं वो शक्त कैसा है एगो क्या है एटिटुट क्या है उसके कॉंपलेक्शन क्या है यह फर्स्ट हाउस बतात कर दो आड़ सरे जो खुंड है कि हुष उसका समय फैमिली है उसका का पार्ट जो बॉडड़ी टाइप अ है अधे नहे iZं को भी आप सेकंड है रहा है और जब माउथ है तो उसका food कैसा है वो कैसा food खाता है उसको क्या food पसंद है तो वो भी आप second house से देखेंगे और इसको आप इसकी practice करिए अगर आप लोगों को इसके हवाले से कोई सवाल अगर जहन में आता है तो आप इसी वीडियो के comments में इससे relate question कर सकते हैं मैं इसको अपनी वीडियो में इसके answer दूँगा और इंशालला बहुत जल लाइव आपके आपको life questions के answer आपको मिलेंगे अस्ट्रोजी के सफर में साथ रहिए सेखते रहिए बहुत मदा आने वाला है आप अपने आपको अपने self को inner self को explore करें जो परवर्दिगान ने आपके दर खोस्याद रखी है खासित रखी है उसको पैचानी है और अपनी जिन्देगी को बहतर बनाएगे आगे class में पर मुलाकात करेंगे जब तक जादर Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh